जंगली जानवरों को अपने अस्थित्व की रक्षा के लिए अक्सर लड़ना पड़ता है और जिन हत्यारों का वो इस्तमाल करते हैं उनके ही शरीर के अंग होते हैं जाहे फिर ये हत्यार उनके पंजे हो, नाखून हो, जबडा या नुकीले दात हो या उनका सबसे मजबूत वैपन उनका सींग हो वैसे ये सींग सिर्फ डराने या मारने के लिए ही नहीं होता बलकि ये सींग जानवरों की खास पहचान और उनके शरीर की शोभा भी होते हैं आज के इस वीडियो में हम 15 ऐसे जानवरों की प्रजातियों के बारे में बात करेंगे जिनके लंबे लंबे और विशालकाय सींग ही उनकी पहचान है अलग-अलग शेप और डिजाइन्स के ये सींग कभी तो इनके बड़े काम आती है तो कभी-कभी इनके लिए ही मुसीबत का सबब बन जाती है इसके अलावा इस वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि जानवरों के ये बड़े-बड़े सींग खतरनाक है भी या सिर्फ शोपीस है तो चलिए बिना देर किये शुरू करते हैं इतिहास में पैदा हुए दुनिया के आज तक के सबसे लंबे सींगों वाले जानवरों की जीवन गाथा नम्बो फिफ्टीन साइगा ये हिरणों की एक प्रजाती है और अपनी इस अटपटी नाक के लिए जानी जाती है अगर इनके सींगों की बात करें तो केवल मेल साइगा के सिर के उपर ही सींग होते हैं देखिए लेराते हुए इस सींग इन हिरनों के उपपर कितने सुन्दर लगते हैं और इनके उपपर ये रिंग्स इनकी खुबसूर्ती में चार चांद लगा देती हैं अगर लेंग्ट की बात की जाए तो इनके सींग 20 से 40 सिंटीमिटर की लेंग्ट के बीच में वैरी करते हैं बड़े सींग होने का ये मतलब बिलकुल नहीं है कि ये खतरनाक होते हैं ये बड़े प्यारे और अडॉरेबल जानवर होते हैं और बेवज़ा किसी को भी नुकसान नहीं पहुचाते नमबो फूटीन जेकब शीप ये भेड बहुत ही स्पेशल और सामान्य भेडों से कई मायनों में अलग है जो चीज इसे यूनीक बनाती है वो है इनके सींग ये ऐसे कमाल के जानवर होते हैं जिनके दो नहीं बलकी 4-4 सींग होते हैं और किनी-किनी भेडों के तो 6 सींग भी होते हैं इनके ये सींग बहुत ही खुबसूरत बिलकुल किसी खास तरह के राजमुकट की तरह लगते हैं लगबग 60 सेंटीमीटर वाले लंबे और नुकीले सींगों वाली ये भेडे थोड़ी डरावनी तो जरूर होती है और इंसानों पर भी वार करने से पीछे नही लेकिन हम आज सिर्फ अपने शो के सूपरस्टार खुद काले हिरन के बारे में बाते करने वाले हैं ये ज्यादा तर पहाडी इलाकों में पाय जाते हैं और पहाडों पर उचल उचल कर दोड़ने की इनकी कला खाना ढूंडने और जंगली शिकारियों से छिपने में इनकी बड़ी मदद करती है इसके अलावा खुद को सुरक्षित रखने ये अपने सींगों का भी बखू भी इस्तमाल करते हैं इनके सींगों की लेंग्ध होती है करीब करीब 75 सेंटीमीटर अलका सा कर्म लिए ये लंबे सींग काले हिरन को बड़ा सुंदर लुक देते हैं लेक देखिए तो इनके इन मोटे मोटे और करली हॉंस को इनसे हमेशा बच के रहने की सला दी जाती है क्यूंकि ये कभी भी हमला कर सकती है सबसे कमाल की बात तो ये है कि पूरी जिंदगी इनके ये सींग बढ़ते ही रहते है और इनकी लेंग्ध पहुच जाती है करीब 90 सेंटीमीटर तक लेंग्ध के साथ साथ इनका वजन भी बढ़ता जाता है और एक समय ऐसा आता है जब इनके सींगों का वजन इनकी पूरी बोडी में मौझूद सारी की सारी हड़ियों के वजन से भी जादा हो जाता है लगातार सींगों का बढ़ना इनके लिए भारी मुसीबत बन जाता है ये देखिए, ये साल 2014 की बात है जब एक भेड के सींग इस तरह से बढ़ते रहे कि उसके अपने चेहरे में ही घुज गए सींगों की बात हो रही हो और इन बिशाल काय जानवरों का नाम ना आए ऐसा भी बला हो सकता है कह कभी दुनिया में दो तरह की भैसों की काफी बाते होती है एक एफ्रिकन बफलो या केब बफलो जिसके ताकत और दम का खोई मुकावला नहीं और दूसरी एशिन वाटर बफलो जिसके सींगों का कोई जोड नहीं ताकत के मामले में भले केब बफलो वाटर बफलो को पीछे छोड़ दे मगर जब सींग की साइज और लेंग्ध की बात आती है तो वाटर बफलो बहुत आगे निकल जाती है केब बफलो से इनके सींगों की साइज करीब-करीब 119 सेंटीमीटर तक हो जाती है इतने बड़े सींगों के साथ ये भैस किसी दानव से कम नहीं लग रही है 1955 में तो एक ऐसा केस दर्स किया गया था जहां एक भैस के दोनों सिंगों की टोटल लंबाई करीब 422 सेंटीमीटर से भी उपर पहुच गई थी अब अगर बात करें कि ये बड़े बड़े सिंग इनकी कमजोरी है या ताकत तो अब इसलिए ये इनकी ताकत ही है जो इने दूसरे शिकाली जानवरों और अपने ही विरादरी की भैसों से लड़ने में मदद करते हैं और इसलिए जब इने खत्रा मैसूस होता है तो ये बहुत भयानक और खुंखार हो जाती है ये देखिए कितने खुपसूरत सिंग है सिरन के शरीर के हिसाब से ये कोई बहुत जादा बड़ा जानवर नहीं है मगर इतना बड़ा जरूर है कि करीब 120 सेंटीमीटर लंबे सिंगों के वजन को उठा सके वैसे तो ये जानवर बड़ा ही लवेबल है और किसी को बेवज़ा नुकसान नहीं पहुचाता हाँ मगर बिलकुल तीर की तरह सीधे और दिखने में बहुत ही खुपसूरत लगने वाले इन सिंगों की वज़़ से इने कुछ इंसान बुरी नज़र से देखते है इनके सिर से जादा ये सिंग उन्हें अपने ड्रोइंग रूम में सचे हुए जादा अच्छे लगते है इसलिए इनकी संख्या लगातार कम हो रही है और अब ये जादा तर जू में ही देखने को मिलते है ये भी एक प्रकार का हिरन ही है मगर साइज में थोड़ा सा बड़ा अब शरीर की साइज इतनी बड़ी है तो ये बड़े-बड़े सिंग भी आसानी से अफोर्ड कर सकता है इस स्पीशीज में भी मेल और फीमेल के सिंगों की साइज में बड़ा अंतर होता है जहां male के सींगों की साइज करीब 130 cm तक हो सकती है तो वही female island के सींगों की साइज करीब 70 cm के आसपास होती है ये जानवर Central African countries में पाया जाता है और बिलकुल भी dangerous नहीं होता शुरुवात में कर्व लिये हुए इनके सींग टॉप पर जाकर एकदम नुकीले हो जाते है आप बस ये समझे कि ये सिर्फ दिखावटी सजावट है ये किसी को नुकसान पहुचाने के लिए अपने सींगों का इस्तिमाल नहीं करते जरा देखिये तो इस आधी काली आधी सफेद बकरी को इसका नाम रास्प्यूटिन है और इनका नाम 2017 में गिनीज बुक ओफ वोल्ड रिकॉर्ड में दर्ज हो चुका है इसके सींगों की वज़र से जी हाँ इसके सींगों की टोटल साइज है 135.2 सेंटिमीटर ये आज तक के किसी भी बकरी के सबसे बड़े सींग है मगर इसका मतलब ये नहीं है कि ये बहुत खतरनाक होगी या हर कभी हमला कर देती होगी तरसल इस बेचारी ने तो आज तक अपने जीवन इतिहास में एक बार भी किसी पर भी हमलान नहीं किया इस बकरी को तो शांती का नोबल प्राइज मिलना चाहिए जब बात आती है सबसे खुपसूरत और शाही सींगों की तब बारा सींगा का नाम आना तो लाज़मी है इनके सींग पूरी तरह से हड़ियों से बने होते हैं और खुप सारी ब्रांचिस में होते हैं धीरे धीरे समय के साथ ये मजबूत भारी होते चले जाते हैं और इनकी ब्रांचिस भी बढ़ती जाती हैं बाद में इने स्वाम डियर किसी मजबूत चीज से अपने एंटलर्स यानि की फैले हुए सींगों को रगड़ रगड़ कर तोड़ते हैं ताकि बजन कम किया जा सके मगर इस पेइनफुल प्रोसेस के बाद ये वापिस उगने लगते हैं मतलब कि ये शाही सींग इनके लिए बू नहीं बेन है अभी तक सबसे ज़्यादा एक सौम डियर के सिर पर 57 ब्रांचिस रिकॉर्ड की जा चुकी है जी हाँ भेड, हिरन, गाय, बक्री और भैस के अलावा एक और जानवर है जिसके सिर पर सींग होते हैं बस फर कितना होता है कि इनके सींग सामने नाक के उपर होते हैं एक सींग वाला गेंडा भारत के असमराज्य में पाया जाता है वही दो सींगों वाले गेंडे एफरिका में होते हैं दो सींगों वाले भी दो तरह के होते हैं वाइट राइनोस और ब्लाक राइनोस अगर इनके सींग की लेंग्ध की बात की जाए तो वाइट राइनोस के सींग की लेंग्ध ब्लाक राइनोस के सींगों के मुकाबले ज्यादा होती है ये मैक्सिमम करीब डेट सो सेंटीमिटर तक पहुच जाती है अपनी सींगों का इस्तमाल ये दुश्मनों से बचाब और दूसरे गेंडों से लड़ाई के लिए करते है इसके अलावा खाना पानी खोजने में भी ये सींग बड़ी मदद करते हैं और आप पो एक जटका दू राइनोस की सींग किसी हड़ी से नहीं बने होते बल्कि वो एक बाल होता है जो की किरेटिन की परत से बना होता है और इतना मश्बूत होता है कि मगर मच के मोटे चमडे को भी छलनी कर जाए मगर इन सींगों की वज़ से ही ये तसकरों और इंसानी शिकारियों की नजरों में हमेशा बने रहते हैं और इसलिए दिन बदिन इनकी संख्या भी लगातार कम हो रही है सेंट्रल एशिया के पहाड़ों पर पाये जाने वाला ये जानवर बड़े ही खूपसूरत और करली सींगों का मालिक है पर फीले इलाकों में रहने के कारण इनके शरीर पर बहुत बड़े बड़े बाल होते हैं और एक बड़ी सी दाड़ी भी होती है ये दाड़ी और करीब 160 cm लंबे सींग मिलकर इसे बड़ा भयानक लुग देते हैं वैसे ये जितने भयानक दिखते है उतने होते नहीं है इनके ये बड़े और सुन्दर सींग इनके जीवन के लिए सबसे बड़ी आफ़त है क्यूंकि इनसान नाम का सबसे खुंखार जानवर इनके सींगों के लिए इनकी हत्या कई सालों से करता चला रहा है हिमाल्य की पहाड़ियों पर पाया जाने वाली भेड़ों की ये प्रजाती ब्लुशीप के नाम से भी जानी जाती है और सब कमाल की बात है कि इसके शरीर पर कही भी ब्लू रंग नहीं होता हाँ मगर सींगों के मामले में इनके बारे में जो बाते की जाती है सारी सच है इनके सींग बार की ओर मुड़े हुए होते हैं और पीछे की तरफ घूमते जाते हैं मेल भारल के सींग कभी-कभी 165 सेंटीमिटर तक भी लंबे हो जाते हैं। फीमेल भारल के सींग मेल की तुल्ला में थोड़े छोटे होते हैं। और ज्यादातर भेडों की तरह ये बेड़ भी बिलकुल भी खतरनाक नहीं है। लंबो थ्री आफ्रिकन वाचूसी ये काव की एक प्रजाती है जिसे नॉर्मली किसान डॉमेस्टिक यूज के लिए पालते हैं। इनके सींगों की साइज बढ़कर कभी-कभी 200 सेंटीमिटर तक भी चली जाती है। और एक कीस जो इनके सींगों को सबसे स्पेशल बनाती है वो ये है कि इनके सींग अंदर से खोकले होते हैं। यानि इनके अंदर बहुत सारे छेद होते हैं जिन में बलड सर्कुलेट करता रहता है जो इने आफ्रिका की गर्मी को बरताश करने के काबिल बनाता है। इसके अलावा इनके सींगों की मोटाई भी बागी किसी भी स्पीशिस के सींगों की मोटाई से ज्यादा होती है। अब जरा पानी में रहने वाली इस आनिमल के सींग के बारे में बात करते हैं। नार्वेल्स गहरे समुदरी पानी में रहती है और इसलिए दुनिया में ऐसे बहुत ही कम लोग है जिन्होंने इसे देखा है नार्वेल्स के बारे में जो सबसे स्पेशल चीज है वो है इनके सर पर ये लंबा सा सींग यही बज़ो है कि इने पानी का यूनिकॉन भी कहा जाता है धरसल ये कोई सींग नहीं है बलकि एक बड़ा हुआ दाथ है जो बाहर बहुत लंबा निकल जाता है बिलकुल हाथी की तरह इनके सींग या कह लीजे दाथ की लंबाई करीब 300 सेंटीमिटर के आसपास हो सकती है इस सींग का यूज ये पानी में अपने शिकार को फसाने के लिए करती है और पहले नमबर पर आती है लॉग हॉन काव इसके सींग देखिये तर जरा देखकर लगता है जैसे कोई परवत उखाड कर भी फैक सकती है ये इस गाय को दो अलग-अलग गायों के हैब्रिट से तयार किया गया है इसके सींगों की लेंग्ध करीब करीब 257 सेंटीमिटर तक चली जाती है और इन सींगों के वजन को उठाने के लिए ये गाय केपेबल भी है ये बड़ी मसबूत और बड़ी स्ट्रॉंग बॉड़ी क मालकिन होती है और भारी-भारी काम भी आसानी से कर लेती है इसलिए किसान इन्हें खेती के कामों में इस्तिमाल करते हैं और आप यकीन नहीं करेंगे पॉंचो नाम की इस गाय की एक सींग की टिप से लेकर दूसरे सींग की टिप तक की साइज है करीब 320 सेंटीमिटर इस मुझे कॉमेंट में जरूर बताईएगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक जल से चलत पहुंच जाए